हे गाईज, वाग्स अप? आजके वीडियो नहीं रला है बाइसेकल एसेसरीजइस पे तो मैंने इस वीडियो के लिए काफी अमेजिक सेसरीज मंगायां यह बाइसेकल की और हम लोग इस चाइकल पर लगाए कि आपको दिखाऊए की कैसी बाइसेकल की एसेसरीज है वो first accessory से यह है top tube bag यह थोड़ा different type का bag है जो किसी भी bicycle में लग सकता है and riding के time समान रखने के लिए काफी अच्छी चीज आई है इसके पीछे की side आपको velcro में लेगा जिसको यूज करके आप अपनी bicycle में से अच्छे से लगा सकते हैं and guys इसमें 2 side pockets दोनों waterproof है तो बारिश में भी full protection रहता है next girls front side में आपको स्मार्टफोन रखने के लिए transparent pocket दी गई है आप इसे कुछ इस तरह से अपनी bicycle पर लगा सकते है यह काफी easily लग जाएगा and कोई भी cycle में लग जाता है यह अराम से and दोनों side काफी spacious pocket है तो आप इसमें अपने personal accessories bicycle riding के time रख सकते है जैसे कि keychain wallet and और अपना personal समान and ऊपर की साड़ आप अपना smartphone रख सकते है कुछ इस तरह से इसकी pocket 6.2 inches की है इसमें काफी असानी से कोई भी smartphone fit हो जाता है and यह test sensitive है तो आप अपने smartphone को बाहर से ऑपरेट कर सकते है आपको smartphone निकालने के जरूद नहीं है all in all मेरे को काफी बढ़िया product लगा space भी जादा नहीं लेता है and अगर आप riding पे जा रहे हो तो आपके लिए काफी useful हो सकता है और guys मैं आप लोगों के लिए यही product giveaway कर रहा हूँ तो अगर आपको giveaway में participate करना है आपको मेरे को Instagram पे follow करना होगा counting.unique user ID है and giveaway पे post और result उधर ही आएगा तो बढ़ते हैं guys next guide पे यह है cool LED bell तो इसमें guys आपको LED light मिलती है जिसमें 3 different type के modes है and साथी में आपको एक safety on मिलेगा इसमें आप इसे bicycle के handlebar में लगा सकते हैं काफी easily यह इसका holder है इसमें guys आपको 3 AAA बैटरी डालनी है इसे on करने के लिए and फिर holder attach करके इसे आप अपनी bicycle में लगा सकते हैं and फिर आप अगर first button प्रेस करते हैं तो safety horn बजेगा next button से guys LED light ग्रो होती है LED light के भी 3 different modes है आप button प्रेस करके change कर सकते हैं and light अपने according adjust कर सकते हैं next product guys में आपको काफी interesting लगा यह है foot flow pump guys आप लगों ने bicycle के काफी सारे air pump देखे होंगे but यह थोड़ा different type का है इसका size काफी compact है and इसे आपको अपने foot से press करना है और काफी easily press भी हो जाता है and इसमें pressure gauge भी है तो आप pressure भी measure कर पाओगे and उसके according air pump कर सकते हो tire में और guys इसमें different type की nozzle interface है तो आप इसे bicycle, bike, car सब में हवा भा सकते हो और इसके साथ guys आपको अलग से दो nozzle और मिलती है जिनको यूज़ करके आप अपने football, basketball इन सब में भी हवा भा सकते हो हवा भरने के लिए आपको correct nozzle interface चूज़ करना है उसके बाद आप simply foot से प्रेस करके हवा भर सकते है मेरे को काफे बढ़िया product लगा 600 रुपीज प्राइज इसका and मैं आपको definitely recommend करूँगा next है guys, super flexible num lock तो bicycle lock भी काफे different type के आते हैं बट यह lock मेरे को काफे बढ़िया लगा यह एक तो काफे जदा flexible है and इसमें आपको 4 digit के एक number code मिलता है जब वो आप correct number code पे लाएंगे अभी यह lock खुलता है तो आपको हमेशा अपने पास keys रखने का कोई tension नहीं है and guys, जैसा कि मैंने बूला यह काफे flexible है और लंबा भी है तो इससे bicycle को किसी चीस से attach करके lock करना भी काफी easy हो जाता है and यह अतना flexible है कि आप इसे अपनी bicycle को lock करने के लिए कहीं पे भी use का सकते है काफी अराम से bend होके लग जाता है यह lock and यह strong भी काफी जाता है next product है guys, chain cleaner तो guys, यह chain cleaning के लिए brush है इसका size adjustable है आप इसे अपने according adjust कर सकते है and chain में कभी-कभी dirt लग जाता है तो आप इस brush को यूज़ करके अच्छे से clean करने के बाद lubricant लगा सकते है यही नहीं guys, आप इसे gear apart clean करने के लिए disc brake clean करने के लिए भी use कर सकते है यह multi-purpose cleaning brush है तो यह थी guys, bicycle की 5 accessories आप इसे अच्छे सब्सक्राइब नहीं करें जरूँ सब्सक्राइब कर लेना मैं ऐसे content लाता रहता हूँ so that's it for this video guys I will see you in the next one